हेलो एवरीवन, मेरा नाम कुशाग्र है और Sanjeevani के इस सेगमेंट में आप सभी का स्वागत है। ये वाला जो पर्टिकुलर एपिसोड है, सेगमेंट है, वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा स्पेशल है because ये जो गेस्ट हैं इनका मैं काफ़ी टाइम से वेट कर रहा था कि कब ये हमारे स्टूडियो में आएंगे, because ये जाने जाते हैं अपने स्पेशल जितने भी कॉम्प्लिकेटेड तरीके हैं, कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं, उनको आसान भाषा में समझाते हैं और काफ़ी आसानी से बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें आपके दिमाग में फिट हो जाती हैं। तो इसीलिए आज मैंने इन्हें हमने स्टूडियो में बुलाया है। मैं welcome करता हूँ Dr Nayan Gupta जी का, surgical oncologist with 15 years of experience. Sir, स्वागत है आपका हमारे शो में। एंड, uh, आज का जो एपिसोड है, this one is very special for me because, uh, अभी तक हमने कैंसर के बारे में बहुत सारी बात की है, but this time, uh, I am personally aiming कि हम एक कॉन्वर्सेशन करें, एक आसान भाषा में जितनी ज़्यादा हो सके सही इन्फॉर्मेशन लोगों तक पहुंचाएं। तो सर, uh, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आकर कैसा लग रहा है Sanjeevani में?
Sanjeevani के बारे में मैंने काफ़ी कुछ सुना हुआ था before I came here, so I feel privileged to be a part of this venture कि Sanjeevani ने मुझे प्लेटफॉर्म दिया कि अपने व्यूज़ में एक्सप्रेस कर पाऊँ। Thank you so much.
sir, ये हमारा ऑनर है कि आप यहाँ पर हैं because जितने भी एक्सपर्ट से मैं मिला हूँ इस सेगमेंट के थ्रू, जितने भी लोगों से मुलाकात हुई है, I know कितने बिजी स्केड्यूल रहता है उनका, कितने बिजी रहते हैं अपने प्रोफेशन में, स्टिल वो ये टाइम निकाल के हमारे बीच आते हैं हम सभी को एजुकेट और अवेयर करने के लिए।
Thank you so much.
तो thank you so much for that sir.
या
Sir, cancer, अ, अगर सबसे आसान भाषा में मैं बात करूं तो कैंसर होता क्या है सर?
ओके, अगर लेट्स से आपको चोट लगती है,
जी
चोट लगने के बाद ऑटोमेटिकली वो जो खरोच आई थी वो कुछ दिनों में हील हो जाती है, क्योंकि मान लीजिए हंड्रेड सेल्स वहाँ पे थे, वो ख़त्म हो गए, तो हंड्रेड सेल्स ने वापस आके वो जगह हील कर दी।
हाँ, वो ऑटोमेटिकली ऊपर रिपेयर हो जाता है।
जी एग्जैक्टली। सो बॉडी में ये मैकेनिज्म बहुत नॉर्मल है।
ओके
अब अगर हंड्रेड सेल्स का डेथ हो रहा है, जो नॉर्मल टर्नओवर, उसकी बजाय थाउजेंड सेल्स बन रहे हैं, सो वो एक गठान में तब्दील हो जाता है।
ओके
सो जो नॉर्मल ग्रोथ एंड डेथ का साइकिल है वो अगर इम्बैलेंस हो जाए due to whatever reasons, genetic हो सकता है, ऑक्यूपेशनल हैजार्ड्स हो सकता है, या something which is not known to anyone, तो उस वजह से वो साइकिल बिगड़ गया, इसलिए जो नंबर ऑफ सेल्स जो शरीर में बनने थे वो ज़्यादा हो गए और डिस्ट्रॉय वाले कम हो गए।
okay
धीरे धीरे गठान के रूप में वहाँ पे बनता है, फिर वो वहाँ से फैल के कहीं और जा सकता है। सो सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में ये abnormal growth of cells in the body is cancer.
So ये समझ में आ गया मुझे और बहुत आसानी से समझ में आया है बिकॉज हम कैंसर की जब अलग-अलग लोगों से, यूजुअली एक्सपर्ट से बात करते हैं तो many people are very passionate about जिस पर वो काम कर रहे हैं।
Ji,
कुछ लोग हैं जो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड टर्मिनोलॉजी में समझाते हैं तो समझ आता नहीं है, but you did very well और आपने काफ़ी आसानी से समझाया कि एक्चुअली में कैंसर होता क्या है।
thank you so much. जी,
जो इरेगुलर ग्रोथ हो जाती है सेल्स की, वही कैंसर होती है, वो गठन बन जाती है।
बस। और और वो जो सेल्स हैं उनके ऊपर जो बॉडी का नॉर्मल डेथ साइकिल का कंट्रोल है वो नहीं रहता, इसलिए वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं और फिर वो वहाँ से फैलकर दूसरी जगह भी जा सकते हैं।
जी
इसलिए आपने सुना होगा कि कैंसर फैल गया। तो वो एग्जाम्पल ब्रेस्ट का, ब्रेस्ट कैंसर का मरीज़, गठान यहाँ हुई, यहाँ से फैल के बगल में गया, यहाँ से फैल के लंग, लिवर एक्सेट्रा पहुँचा, तो वही सेल्स जब और एडवांस स्टेज में पहुँच जाता है, जब बिल्कुल ही बॉडी के कंट्रोल से बाहर हो जाता है, तो उससे कहते हैं कि हम कैंसर फैल गया या स्टेज फोर की तरफ जाने लग
एग्जैक्टली, हाँ। जैसा आपने बताया कि कैंसर फैल गया, स्टेज 4 तक चले गया, अ, ये धीरे-धीरे ग्रोथ होती है। बट मैं आपसे समझना चाहता हूँ कि हमने कैंसर की बात की कि होता क्या है, बट क्या कैंसर में भी अगर हम उसको एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखें तो कुछ कैंसर्स ऐसे होते हैं जिनको डिटेक्ट करना ईजी है, या फिर कुछ कैंसर्स ऐसे हैं जिनकी डिटेक्शन लेटर स्टेजेस पे होती है, 3 या 4 पे?
गया। ओके फाइन, मैं समझ गया। जो एक सो मोर ऑफ फिलोसॉफिकल बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, ये किसी किसी मेरी किताब में नहीं लिखा है, डिस्क्लेमर दे रहा हूँ क्लियर कट अपने ऑडियंस को कि कहीं जाके कोट ना कर दें कि X Y Z said so and so thing.
Sure sure sir, go ahead. जी। जी जी।
सो एक लेमैन के लिए अगर मैं बात करूँ, सिंपल भाषा में समझाऊँ, मुंह का कैंसर, आपको पता चलेगा कि आपको छाला है जो भर नहीं रहा है, आपका दांत हिलने लग गया है, आपके मुंह से बदबू आ रही है, मुंह खुलना बंद हो गया है।
जी। ओके।
ये किसी भी इंसान को अगर प्रॉब्लम्स आती हैं अपने मुंह में, उसको पता चल जाएंगी। ब्रेस्ट में अगर कोई गठान हुई है किसी महिला को, एक दो सेंटीमीटर को भी नहीं पता चलेगा, उससे ज़्यादा बढ़ेगी तो पता चलेगा।
ओके।
आपको पीरियड्स आना बंद हो गए, मेंस्ट्रुअल साइकिल्स बंद हो गए महिलाओं में, लेकिन 55 साल की उम्र में फिर से ब्लीडिंग चालू हुई उस रास्ते से, तो आपको पता चलेगा।
जी। ओके। जी।
नाउ अब जो मैंने तीन एग्जाम्पल्स दिए, मुंह, ब्रेस्ट, गायनेक वाले का, ये सिम्टम्स आने के बावजूद ये कहीं ना कहीं एक कैंसर की ओर इशारा करते हैं, पॉसिबिलिटी है।
जी जी। ओके। पॉसिबिलिटी है, हाँ।
Yes, not I won't say कि हर दांत हिलने वाले में कैंसर है, बट एक it is one of the signs.
जी जी।
हर छाला कैंसर नहीं होता, लेकिन जो छाला ठीक नहीं हो रहा है 21 दिन के बावजूद, तो उसमें हो सकता है।
वो कैंसर हो सकता है।
इसके बावजूद अगर आप निगलेक्ट करेंगे तो आपने उस कैंसर को बढ़ने की, बढ़ने का मौका दिया। ये अपने आप में साइंस दे रहे हैं, सिम्टम्स दे रहे हैं कि आप डॉक्टर को जाके दिखाओ, और आप ये बहुत फर्स्ट स्टेज में डिटेक्ट कर सकते हैं बहुत आराम से।
हम्म।
ये जो तीनों मैंने एग्जाम्पल्स दिए, तीन एग्जाम्पल्स, तो ये तो हो गए surface cancers. For a layman, मतलब जो मेरे व्यूअर्स हैं उनके लिए बता रहा हूँ, यस, वो आपको सामने से अपना परेशानी कह रहे हैं कि आप अपना चेकअप करवा लो, हो सकता है कुछ परेशानी है।
ऊपरी तौर पर दिख जाने वाले। हम्म, हम्म। ठीक है।
दूसरी तरफ मैं आऊँ, लंग का cancer, pancreas, liver, gall bladder, आंत, बड़ी आंत, छोटी आंत, इनके कैंसर या ओवेरियन कैंसर, ये तब परेशान करते हैं जब ये ऑलरेडी 90% to 70-60% of them are already in stage 4।
Okay.
मतलब एक साधारण सी बात है, आपको पेट दर्द हुआ, आपने बोला ठीक है यार कुछ खा लिया होगा, एसिडिटी हो रही होगी।
हम्म।
आप एक normal, even I do that कि मैं 15 दिन महीने बाद ठीक है यार अभी बाहर खाना ज़्यादा हो रहा है, अभी ज़्यादा एक्सर्शन है, स्ट्रेस ज़्यादा है, तो कोई भी इंसान उसको बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देता।
हाँ।
थोड़ा प्रॉब्लम ज़्यादा तो आप जाके सोनोग्राफी करवाते हो, एक्सरे करवाते हो, एक्स वाई जेड। तो, अ, लंग कैंसर ऑलरेडी अगर मैं एग्जांपल कोट करूं, 90% ऑफ लंग कैंसर हमें स्टेज 4 में मिलते हैं जब वो ऑलरेडी शरीर में फैल चुका होता है। पैनक्रियाटिक कैंसर्स का वही हाल है, गॉल ब्लैडर कैंसर्स का वही हाल है। तो इन अ नटशेल ये जो बॉडी के अंदर बैठे हुए कैंसर्स है, अगर आप मैं ऐसे इस पार्ट से इस पार्ट के जो अंदर बैठे हुए हैं, वो आपको इतना लेट प्रेजेंट करते हैं कि आपकी किस्मत खराब थी, या मैं कह लूँ कि आप अनलक्की पेशेंट थे जिसको वो कैंसर होना था, इसीलिए आपकी गलती नहीं थी उसमें।
जी, जी।
ऐसा नहीं है कि आपने कुछ निगलेक्ट किया इसलिए लेट हुए, वो कैंसर ही अपने आप में सिम्टम्स इतने स्लो देता है, इतने लेट आपको पता चलता है कि 90% of patients even in the western world are diagnosed very late.
हम्म, हम्म।
On the contrary मुंह, ब्रेस्ट, गायनेक कैंसर ये सामने से कह रहे हैं कि आप स्टेज 1 में उन्हें पकड़ सकते हो। और इनका क्योर रेट जो सरफेस कैंसर है, जिस, जो कैंसर जितनी जल्दी पकड़ में आएगा उतना अच्छा उसका क्योर रेट है। तो अगर आपने उसमें लेट किया वो आपका फॉल्ट था, अगर ये कैंसर आपको है तो it is not your fault, it was destiny which took you there.
So ये काफ़ी अच्छी चीज़ आपने बताई है कि अगर आपको कोई भी अपने, अम, स्पेशली जो एग्जाम्पल्स सर ने दिए हैं, उन्होंने कहा कि जितनी भी अगर कुछ इर्रेगुलर, अ, साइकिल्स हो रही हैं या कुछ ऐसी चीज़ है जो नॉर्मल नहीं है, जो काफ़ी टाइम तक बनी हुई है, तो प्लीज़ किसी स्पेशलिस्ट से ज़रूर कंसल्ट करें, उसे निगलेक्ट बिल्कुल न, मत करें। सर, अ, एक चीज़ जो मुझे लगता है कि लेट आते हैं लोग, क्या उसमें डर, हेजिटेशन, फाइनेंशियल खर्चा बहुत हो जाएगा, बहुत सारे अलग-अलग रीजंस हो सकते हैं। तो आपकी प्रैक्टिस में आपका जो इतना लंबा 15 साल का एक्सपीरियंस है, उसमें सबसे ज़्यादा रीज़न, सबसे कॉमन रीज़न क्या होता है कि लोग लेट आते हैं?
हम्म, अ, एक जो one of the main reasons है, ये शब्द कैंसर अपने आप में बहुत भयभीत कर देने वाला है।
जी।
And I, I rightly believe in that. मतलब इट इज़ अ डिजीज़, एक, अ, emperor of all maladies, it's a book by, uh, Siddharth Chatterjee और समथिंग, वो उसको पूरा अच्छे से दर्शाया उसने कि कैंसर क्या चीज़ है।
hmm, hmm.
किसी की फैमिली में जो कैंसर के मरीज़, मतलब अनफॉर्चुनेटली जिसमें अच्छा रिजल्ट नहीं रहा, वही बता पाएगा कि ये कितनी दर्दनाक बीमारी है, and it is rightly so.
जी।
But कुछ कैंसर्स जो होते हैं, मेजॉरिटी अब तो इतना एडवांसमेंट्स आ चुके हैं कि हम पूरी तरह ठीक हो सकते हैं। डरते इसलिए हैं कि, अ, पता चलेगा तो हम क्या करेंगे।
हम्म।
आ, कैंसर हुआ तो मरना तय है, ये एक गलत फहमी दिमाग में बैठी हुई है, तो उस, उस चीज़ से भागते हैं लोग।
हाँ।
ये नहीं कि अब जो हो गया उसको फेस करके उसको ओवरकम करें। They tend to run away कि यार मुझे पता ही ना चले तो अच्छा है। इस डर के कारण वो निग्लेक्ट करते रहते हैं, वो डॉक्टर के पास आने में डरते हैं और वो चीज़ बढ़ती जाती है, जो मैंने बताया एग्जाम्पल साइड क्या, एक ये रीज़न हुआ।
जी।
दूसरा फाइनेंशियल रीज़न काफ़ी हद तक एप्लीकेबल है। मैं अपने व्यूअर्स को बताना चाहूँगा कि आजकल जो आपके दिमाग में एक नॉर्मल पेशेंट मेरे पास जब आता है, उसको लगता है कि मान लीजिए जबड़े का कैंसर है और मुझे इलाज में चार पाँच लाख रुपए यूं ही लग जाएंगे।
जी जी। हम्म।
जब उसको आके पता चलता है कि यार ये ऑपरेशन एक लाख, डेढ़ लाख, कभी कभी सत्तर हज़ार, दो लाख, तीन लाख में भी आराम से हो सकता है, मेरा ट्रीटमेंट पूरा हो सकता है, तो वो बोलता है कि अच्छा इतना ही लगना है। उसके दिमाग में था कि पता नहीं कितना खर्चा हो जाएगा, वो बिल्कुल गलत है।
कि जायदाद लुट जाएगी।
हाँ एग्जैक्टली, जिस पेशेंट में हमें होप नहीं होता हम क्लियरली बता देते हैं, हम उससे पूछते हैं आपकी फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स क्या हैं, क्लियरली uh, बताता है, उसको बोला जाता है कि आप अपना घर बेचकर पैसा उधार लाकर कुछ भी गिरवी रखकर एक्सेट्रा एक्सेट्रा नहीं करें। We give that message to that patient very clearly कि कहाँ आपको खर्च करना है, कहाँ नहीं करना। तीसरा एक कारण है कि महिलाओं में जैसे ब्रेस्ट कैंसर हो या महामारी जो ये ब्लीडिंग चालू है, वो डरते हैं।
जी जी जी।
एक मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है India, I mean that still holds true in in the rural background.
Yeah yeah it is it is.
तो वो लोग डरते हैं इस बात को बताने में कि मेरे स्तन में कोई गठान हो रही है या मेरे को फिर से ब्लीडिंग आने लग गई। उस चक्कर में वो चीज़ वो दबा के रखते हैं और फिर जब बहुत अति हो जाती है, बदबू आने लग जाती है, गठान में से फट जाती है, तब वो आते हैं। तो मोर सो ये सारे रीजन है। और कुछ लोग नेग्लेक्ट, हाँ एक जो सबसे बड़ा रीज़न है कि डायग्नोस होने के बाद, कैंसर का पता करने के बाद वो चले जाते हैं देसी दवाई पर, जड़ी बूटी पर, आयुर्वेदिक पर, होम्योपैथी पर।
Okay.
I am sure on this platform I am saying कि किसी भी इस पद्धति में कैंसर का इलाज क्योर करना संभव नहीं है। ये modalities of treatment they are good to control the symptoms.
Okay.
Example, आपका दर्द कंट्रोल कर सकती, आपकी बीमारी को कंट्रोल नहीं कर पाती।
बेसिकली इफ इसको सिंपलर वे में पुट करूं जो आपका स्टेटमेंट है, दैट इज कि it's a plant, so basically they can cut the branches, leaves, but उसको जड़ से नहीं उखाड़ सकते हैं वो।
एग्जैक्टली, जड़ से नहीं, that's very very aptly said कि जड़ से नहीं उखाड़ पा रहे हैं। आपको सिम्टोमेटिक रिलीफ मिल रहा है, आपकी परेशानियां कम कर रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर तो वो चीज़ बढ़ती जा रही है। जब अति हो जाएगी तो वो एक्सप्लोड होके बाहर आता है। तो काफ़ी एटलीस्ट ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं वो मिसगाइड होके इन रास्तों पर चले जाते हैं। हर कोई चाहता है कि मुझे आसान राह मिले। आसान राह सर्जरी नहीं हो सकता, कीमोथेरेपी, रेडिएशन, जो तीन हमारी ब्रांचेस में मेन ट्रीटमेंट मॉडल, वो तीनों आसान राहें नहीं हैं।
जी जी जी।
वो तीनों कठिन राह हैं, लेकिन उस राह से चलकर ही आपको उस पार तक पहुंच पाओगे जब आप ठीक हो सको। इंसान का एक माइंडसेट है कि उसे हमेशा इजी पाथ पकड़ना है। इजी पाथ क्या होता है? कोई गोली खा ली, कोई चूर्ण खा ली, कोई देसी दवाई खा ली, कहीं मंदिर में चले गए। बट ऑन द कॉन्ट्रेरी वो ज़्यादा नुकसानदायक रहता है और वो कहीं ठीक नहीं हो पाता। वही पेशेंट हमारे पास पलट कर जब बहुत एडवांस हो जाए, जब हमारे स्कोप से बाहर हो जाए, तब आता है। It's out of cure scope for us.
So so, मतलब जितना ज़्यादा आप देर करेंगे, चाहे रीज़न कोई भी हो, चाहे आप नेग्लेक्ट कर रहे हो, कुछ भी हो रहा हो, जितना ज़्यादा कैंसर अगर बीमारी डिटेक्ट हो गई है और जितना ज़्यादा आप देर कर रहे हैं उसके इलाज में, उतना ही ज़्यादा वो घातक हो जाएगी और उसको ठीक करना उतना ही मुश्किल हो जाएगा। तो प्लीज़ इन बातों का स्पेशली ध्यान रखें। अ, सर एक क्वेश्चन जो अभी आपने बताया उससे मेरे दिमाग में आया and I just want to ask, और मैं सीधा पुट करूँगा। अ, सर सबसे बड़ा डर या मिसकंसेप्शन क्या होता है जब कैंसर की बारी आती है, या पेशेंट्स के दिमाग में भी कुछ एक होता होगा ना मिसकंसेप्शन, अभी बहुत सारी बात की, बट सबसे बड़ा क्या होता है मिसकंसेप्शन?
सबसे पहला एक मिसकंसेप्शन है कि कैंसर का इलाज संभव नहीं है, कैंसर से कोई ठीक नहीं हो सकता। ये सरासर गलत है।
अच्छा।
कैंसर टाइमली डिटेक्ट किया जाए, अच्छे से ट्रीट किया जाए, हर स्टेज का एक क्योर रेट है और वो पूरी तरह ठीक हो सकता है। लोग हैं जो 15 साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल पहले से कैंसर था, ठीक होके आज भी जीवित हैं।
जी।
और ये ऐसा नहीं कि एक दो पेशेंट है, at least 50% of the patient जो अच्छे टाइमली डिटेक्ट हो जाएंगे, 100% उनमें क्योर संभव है। दूसरा चीज़ जो एक काफ़ी कॉमन हमें परेशान करता है कि बायोप्सी करना या नहीं करना। आपको एक गठान, बायोप्सी क्या होती है सर कि एक मान लीजिए आपको यहाँ पे छाला हुआ या ब्रेस्ट में गठान है या कहीं भी, आप उस गठान में से एक छोटा सा टुकड़ा निकाल कर
सर बायोप्सी होती क्या है बेसिकली? जी। जी जी। ओके।
लेबोरेटरी में टेस्टिंग के लिए भेजते हो।
ठीक है।
वो माइक्रोस्कोप के अंदर देखकर कंफर्म करते हैं कि ये नॉर्मल सेल है या कैंसर का सेल है।
ओके।
उसके जो भी क्राइटेरियाज हैं, म्यूटेशन एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो उसके बेसिस पे स्टैंप किया जाता है कि जो आपको है वो कैंसर है या साधारण गठान है।
जी जी जी। ओके।
अब एग्जाम्पल जो आ, मैं बताऊं कि मलेरिया आपको अगर हुआ है तो ब्लड टेस्ट कराकर ही आप कंफर्म कर सकते हो कि मलेरिया है या टाइफॉइड फीवर है।
जी जी। हाँ, वो ब्लड टेस्ट से ही सामने आएगा।
ब्लड टेस्ट, आप बोलो कि ब्लड टेस्ट कराए बिना आप हमें ठीक कर दो, बता दो कि मलेरिया टाइफॉइड है, ये कोई नहीं कर सकता।
जी।
एक हिंट मिल सकता है बेस्ड ऑन योर सिम्टम्स, कंफर्म नहीं कर सकते।
हाँ।
मैं देख के बता सकता हूं कि ये छाला कैंसर का छाला है, मैं स्टैंप नहीं कर सकता उसको।
हम्म। सर्टिफाई नहीं कर सकते हैं।
सर्टिफाई सर्टिफाई बायोप्सी ही कर सकती है।
ठीक है।
तो लोगों की मिथ है कि बायोप्सी करने से कैंसर फैलता है, जो कि सरासर गलत है। Biopsy is the first step in the diagnosis of almost 80 to 90% of cancers. कुछ blood cancers, kidney cancer, liver cancer etcetera है, जहाँ पे इमेजिंग के बेस पे हम बता देते हैं।
जी जी।
बाकी में डायग्नोसिस के लिए बायोप्सी ज़रूरी है। जो मिथ है कि बायोप्सी से कैंसर फैला, वो तब सच साबित होता है जब आप बायोप्सी कराने के बाद ट्रीटमेंट ना लो। जो मैंने बताया कुछ सबसेट वो उस राह पे चले जाते हैं, देसी दवाई, आयुर्वेदिक या होम्योपैथी या ऑल्टरनेटिव मेडिसिन या किसी मंदिर में जाना एक्सेट्रा एक्सेट्रा।
हाँ।
वो वो सबसेट है जो बोलता है कि जिस दिन से मेरी बायोप्सी हुई मुझे परेशानियां बढ़ गई और मेरा कैंसर फैल गया। आपने जब डायग्नोसिस बनाने के बाद जो ट्रीटमेंट लेना था वो लिया ही नहीं, तो बट ऑब्वियस है वो बढ़ेगा।
जो लाइन ऑफ एक्शन चाहिए था वो आपने अप्लाई नहीं किया उसके लिए।
Exactly exactly exactly
So sir also one more thing कि ये जो आपने रीजन बताया this is the only reason या कुछ और भी कि myth start because it's something कि अगर मुझे मलेरिया का टेस्ट कराना है तो उससे मलेरिया कैसे फैल सकता है, तो वैसे ही बायोप्सी से कैंसर कैसे फैल सकता है, ये मिथ आपको क्या लगता है कहाँ से स्टार्ट हुआ होगा ये?
exactly. आ, उनको क्या लगता है सर कि मान लीजिए मैंने अभी तक वो गांठ वहां तक सीमित थी, उसको जहां हमने छेड़ा उसके सेल्स उठ के ब्लड में चले गए या वो आसपास फैल गए।
जी जी जी। ओके। ओके।
जो भी बायोप्सी की जाती है वो उस जगह पे कन्फाइंड रहती है। हम कभी भी ये नहीं करते कि वो बायोप्सी यहाँ की होनी थी और पहुँच गए इधर से उधर जाके उसको डाल दिया, ये सब नहीं किया जाता। वो स्पेसिफिकली उस जगह से इतना सा, मान लीजिए इतनी बड़ी गठान है या इतनी इतना बड़ा छाला है, हार्डली एक दो तीन एम एम का एक टुकड़ा लिया जाता है जो कंफर्म कर देता है।
जी जी।
It's an office procedure, मुझे भर्ती नहीं करना होता। आप आए हो, आप पाँच मिनट में आपकी बायोप्सी करके, मतलब पाँच minute is the actual duration जब प्रोसीजर का टाइम रहता है, कोई सर्जरी नहीं होती वो।
जी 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 जी।
हाँ, ऑपरेशन थिएटर या mini mini operation theatre day के रूम में लेके करना होता है ताकि हमारे पास सारी सुविधा उपलब्ध हो, बाई चांस किसी में ब्लीडिंग होती है तो टाका मार सकें एक्सेट्रा। सिंपल सा प्रोसीजर है जिसके बारे में बहुत हवा बनाया जाता है और लोग डरते डरते बायोप्सी नहीं कराते हैं और वो ऑल्टरनेटिव पाथ्स पे चले जाते हैं।
सो ये जो आपने बताया this is something which has actually blown my mind कि ये पर्सपेक्टिव शायद अगर मैं आज आपसे बात नहीं करता मुझे कभी मिल ही नहीं पाता ना। I am sure हमारे जितने भी अ,
Fifty percent of our viewers would not have this perspective. ये सुनने के बाद हो सकता है उनका दिमाग भी स्ट्राइक करे कि यार क्या मैं सही कर रहा हूँ कि नहीं। So I am again telling you कि बायोप्सी करने से कोई चीज़ कहीं नहीं फैलती। वही एक माध्यम है जिससे आप, ब्रेस्ट कैंसर की मैं बात करूं, बायोप्सी के माध्यम से ही हम उस पर रिसेप्टर स्टडीज जान पाते हैं कि कौन सी कीमोथेरेपी काम करेगी, क्योंकि पहले कीमो देना है, पहले सर्जरी करना है, वो भी बायोप्सी के बेसिस पे हम डिसाइड करते हैं।
जी जी जी।
तो अब अगर आप जो पहला स्टेप है वो ही नहीं करोगे तो आप आगे कैसे बढ़ोगे? फिर तो वही जो काम पंद्रह साल पहले चला था कि गठाने गठान निकालो और operation, that is not how cancer is treated. Surgical, chemotherapy, radiation, ये तीन पद्धतियों का मिला जुला कर ट्रीटमेंट होता है। हो सकता है सेम दो सेंटीमीटर की गठान एक महिला में, दूसरी महिला में, दोनों की उम्र सेम, सब कुछ सेम, पर बायोप्सी पे जो मुझे फाइंडिंग्स हैं, एक पेशेंट में बोलेगी इसमें पहले कीमोथेरेपी देके फिर सर्जरी करना है, दूसरे पेशेंट में बोलूंगा डायरेक्ट सर्जरी करना है।
हम्म हम्म।
दूसरा आर्ग्यूमेंट आता है सर उसकी तो पहले सर्जरी कर दी गई थी, हमारे पेशेंट को भी सेम था, उतनी बड़ी गठान थी, आपने पहले chemotherapy.
जी।
It is not me who is deciding, वो बायोप्सी पे क्या आया उसके आधार पे मैं डिसाइड कर रहा हूँ।
Because every human being is different, like है ना कि फिंगरप्रिंट सेम नहीं होता, तो हर केस अलग हो सकता है।
Yes, exactly.
It's exactly the same thing.
So it's an era of personalised medicine, मतलब टारगेटेड मेडिसिन का ज़माना है। ऐसा नहीं कि जो आपको ट्रीटमेंट है वो मेरे पे भी लागू होगा।
जी।
So world is moving toward super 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 specialisation. हर चीज़ को बारीकी से देख के उस पर डिसाइड किया जा रहा है कि इसके लिए यही ट्रीटमेंट एप्लीकेबल है।
Sir also one more thing that I wanted to ask, जैसे अगर हम देखें कि बड़े-बड़े हॉस्पिटल्स हैं कि वहाँ पे सारी चीज़ों का इलाज हो रहा है और वहाँ पे एक डिपार्टमेंट होता है। फॉर एग्जांपल अगर कैंसर की हम बात करें तो कैंसर का एक स्पेसिफिक डिपार्टमेंट है और जो सुपर स्पेशलाइज्ड सेंटर्स रहते हैं फॉर एग्जांपल एचसीजी, तो इनमें डिफरेंस क्या आता है बेसिकली? क्या हम क्वालिटी की बात कर सकते हैं कि डिफरेंस क्वालिटी है, इलाज है, या अटेंशन जो एक मिलना चाहिए पेशेंट को उसमें डिफरेंस आता है? डिफरेंशिएशन पॉइंट्स क्या है इसके?
Sir, if I talk about HCG, हमारा hospital is the biggest oncology brand in India.
Ji.
Bangalore based chain है, which is which has got 21, 27 hospitals across India and कुछ हॉस्पिटल्स अब्रॉड।
हम्म, हम्म।
सारे प्रोटोकॉल्स जो हैं वो एक, and it's the chairman is a radiation oncologist himself, oncologist Doctor Ajay Kumar.
okay.
So जो सारे प्रोटोकॉल सेट होते हैं वो एक सेंट्रलाइज्ड प्रोटोकॉल है कि इस बीमारी का, इस स्टेज का इलाज इसी लाइंस पे चलता है।
हम्म, हम्म।
एक ट्यूमर बोर्ड करके चीज़ होती है जहां हमारा डिसीजन आता है कॉम्प्लेक्स केसेस में। Not every case needs to go in that.
okay. हम्म, हम्म, हम्म।
कुछ ग्रे जोन वाले केसेस होते हैं जहां वी आर नॉट श्योर कि इसमें सर्जरी फ़ायदेमंद है या नहीं है, कीमो देना फ़ायदेमंद है। तो every Tuesday we have a tumour board जहाँ पे decide where where specialist from across these 21 centers, almost 400 doctors sit and decide. I mean not all of them give the inputs, but the but the best of them जो सीनियर्स हैं जिनका एक्सपीरियंस ज़्यादा है, they give an input into what is the best line of treatment इस पर्टिकुलर केस के लिए।
या, या।
और जो हॉस्पिटल में घुसने के बाद जो एक प्रोटोकॉल सेट होता है, it is all very streamlined, क्योंकि आप day in and day out, आप एक चीज़ एक्सपीरियंस करी होगी कि अगर क्रिकेट में एक बॉलर है तो वो बॉलिंग पे ही उसके लिए कोच अलग है जो उसकी एक्सपर्टीज उसी चीज़ में बढ़वाएगा।
जी, जी, जी। हाँ।
उसी तरह पर अगर हमारा ऑन्कोलॉजी का स्पेसिफिकली हॉस्पिटल है तो हमारे सारे protocols are more so catered only towards cancer patients. उसकी क्या प्रॉब्लम्स है, उसकी क्या चैलेंजेस आएंगे, हम वो अच्छी तरह समझते हैं। पूरा स्टाफ उनको रात दिन देख के ये समझ चुका है कि यार इसको ये प्रॉब्लम आनी है।
सो मोर focused.
तो More focused, If I talk about instruments, जब सात आठ दस डॉक्टर मिलके एक ही चीज़ का ऑपरेट कर रहे हैं तो वो जो इंस्ट्रूमेंट एक्वाइजिशन होता है हमारा, जो जो इंस्ट्रूमेंटेशन चाहिए होता है, हम स्पेसिफिकली कैंसर स्पेसिफिक जो इंस्ट्रूमेंट्स है we are able to procure even the most expensive instruments, क्योंकि वो चीज़ day in and day out हम रिपीटेड यूज़ करके उसका इन्वेस्टमेंट कॉस्ट हम आराम से रिकवर कर पा रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
अगर एक मल्टी स्पेशलिटी जैसे सारे प्रोटोकॉल्स जहाँ पे होते हो वहाँ पे वो वो अक्वायर करना इतना आसान नहीं होता, बिकॉज आप उसका कॉस्ट ही जस्टिफाई नहीं कर पाते, because it's such utility नहीं रखती उसका।
जी, जी। एग्जैक्टली, लाइक जो मुझे समझ में आया uh, कि it's a very harsh statement जो मैं अभी बोलने वाला हूँ, but still I am going to say that कि हॉस्पिटल जो चला रहे हैं, अच्छी बात है कि लोगों का इलाज हो रहा है, it's a noble cause, but ultimately it's a business.
Exactly,
तो वो बिजनेस ही है, बिकॉज ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो अपफ्रंटली फ्री में इलाज करवाते हैं, that's a different thing.
very rightly said. I I totally agree with what you said. At the end of the day nobody wants to run any organization in losses.
Exactly.
ये बिल्कुल आपने जो बोला बहुत bluntly, and that is very true. So हर चीज़ का एक एक मेरा आईआईएम का फ्रेंड है हू सेज कि every organization should be self sustainable after two to three years. उसको उसके बाद भी अगर फंडिंग की ज़रूरत पड़ ही रही है तो समझ लो कि कहीं ना कहीं उसका survival is at stake.
Hmm.
If you talk about startups, जैसा हम सुनते हैं कि कहीं एक लेवल पे तो ब्रेक इवन आ जाना चाहिए उसका, लैक्यूने पीरियड आपको पता है।
Ji, ji.
उसी तरह जो इन्वेस्ट जो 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 इंस्ट्रूमेंट्स हमें who are costing one two C Rs, three C Rs and radiation machines to the cost of twenty twenty five C Rs, जब उस पर ज़्यादा लोग उसी पे काम करने वाले तो आप उसको ज़्यादा यूज़ कर पाओगे, उसका रिटर्न ज़्यादा ईजिली आपको लगेगा कि yes this was fruitful for us. So technology in cancer plays an important role. Staff, instrumentation, protocols all are set keeping in mind a cancer patient, and doctors जो है उनका भी दिमाग एक कैंसर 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 की तरफ ही जाता है, जितना उसमें घुसते जाते हैं उतना ज़्यादा आउटकम अच्छा होता जाता है।
So thank you so much sir for enlightening us and जितनी सारी आपने चीज़ें बताई है हमारे लिए बहुत सारी हेल्पफुल हैं, काफ़ी नई चीज़ें हमने सीखी। So thank you so much for that. But जाते जाते जाने से पहले एक हमारा सेगमेंट है जिसमें जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं जो भी हमें देखते हैं तो बहुत सारे सवाल हमसे पूछते हैं, तो उसमें से वी चूज़ रैंडमली और जो सो हम ऐसे देखते हैं कि चलो मोस्ट रेलेवेंट कि ये सवाल और भी लोगों का हो सकता है। तो एक सवाल आया था and it's a really good question कि इंडिया को if I am not wrong कहा जाता है, जो उनका स्टेटमेंट था कि डायबिटिक कैपिटल है इंडिया, कि यहाँ पे डायबिटीज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में है, उसकी इंटेंसिटी अलग-अलग है, किसी में सीवियर है किसी में नहीं है। बट कैंसर की अगर बात करें तो इंडिया में जैसे डायबिटीज़ बहुत ज़्यादा है, कैंसर कहाँ स्टैंड करता है as a disease in India?
Okay, इंडिया को आप world capital of oral cancers कहोगे,
World capital of oral cancers.
क्योंकि तंबाकू जितना भारत देश में है, आई डाउट कि किसी और जगह में है।
जी। जी।
मोर सो आप कह लो पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगान, इनकी पॉपुलेशन उतनी है ही नहीं कि आप इंडिया से कॉम्पीट भी कर पाओ।
जी, जी, जी।
शायद यूपी के बराबर पाकिस्तान होगा या बांग्लादेश, व्हाटएवर।
हाँ, हाँ।
सो इंडिया में जो तंबाकू के कारण ओरल कैंसर्स का जो तादाद है, that outnumbers any kind of cancers anywhere in the world. तो एंड मोस्ट कॉमन कैंसर जो भारत में पुरुषों में देखा जाता है वो ओरल कैंसर ही है। Gujarat, MP, Rajasthan, north east, ये तो बेल्ट हैं जहां पर आप चाहो नहीं और आपको एक ओरल कैंसर का मरीज मिल जाएगा।
बेसिकली ओरल कैंसर का एपिसेंटर बोल सकते हैं हम उसको।
एपिसेंटर इट इज। और जो आजकल क्या है, पहले तो हम वेस्टर्न को फॉलो करते थे, ऑफ लेट फॉर्चुनेटली हमारे एजुकेशन सिस्टम या इंडिया का हमारा एजुकेशन ग्रोथ इतना अच्छा हो चुका है कि अब जो वेस्ट वाले हैं वो इंडिया के ओरल कैंसर को एक अलग निगाहों से देखने लग गए, क्योंकि ये तंबाकू के कारण होता है हमारा जो ओरल कैंसर है।
जी। जी, जी, जी।
उनकी जो गाइडलाइंस हैं अब ब्लैंकेटली हम लोग अडेप्ट नहीं करते।
हम्म।
नॉर्मली आपने देखा होगा हर गाइडलाइन जो वेस्ट से आती है वो अडेप्ट कर ली जाती है, ये सोच के कि यार ये मतलब एक वेस्ट से आई है।
हाँ। हाँ।
So situation is not the same any more. So I doubt कि कोई ओरल कैंसर के लिए कंट्री से बाहर जाएगा। Richest of person he would not go out of India to get his oral cancer treated, क्योंकि जो एक्सपर्टीज इंडिया में हमारे डॉक्टर्स के पास है वो कहीं भी नहीं हो सकती, बिकॉज आप इतने हाई वॉल्यूम, इतने हाई टर्नओवर पे डील करते हो कि आपको जो कॉम्प्लिकेशंस उन्होंने देखे भी नहीं होते, हम ऑलरेडी हमारी जो रेसिडेंसी, हमारा टीचिंग चल रहा होता है, हम वो देख चुके होते हैं already. They are surprised by the number of commando surgeries which are done in a day in a tertiary care centre in India. वो आते हैं, उनकी आंखें खुली की खुली रह जाती जो वेस्ट से आते हैं, तो दे आर लाइक यार इतना oral cancer.
जी, जी, जी।
So that's one thing. उसी तरह महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर भी काफ़ी कॉमन है, but that is common in west also.
हम्म।
मतलब यूएस यूके अगर मैं जाऊं तो वहाँ भी काफ़ी कॉमन है। ओरल कैंसर एक ऐसी चीज़ है जो हम लोग आउट नंबर करते हैं हर चीज़ में।
तो this is a fact check जो मुझे मिला है, आई एम श्योर लोगों को भी मिला है।
सो, हाँ, सो एक टेक होम मैसेज अगर मैं बोलूँगा, लोगों को लगता है कि कैंसर का, ये कैंसर मुझे क्यों हुआ।
श्योर सर, प्लीज।
एक क्या होता है, हर कैंसर का इलाज एक, एक का मरीज एक गिल्ट में चला जाता है। उसको पहली चिंता होती है अपनी फैमिली की, अपने बच्चे की, उसको और कोई चिंता नहीं होती, टू बी वेरी ऑनेस्ट, इतने मेरे एक्सपीरियंस में, and that is where we relate with them.
जी, जी, जी।
तो उसको गिल्ट ये होता है कि यार मैंने तंबाकू खाया इसलिए मुझे ये हुआ, मैंने सिगरेट पी इसलिए ये हुआ। मैं अपने व्यूअर्स को एक चीज़ क्लियरली बताना चाहूँगा, जो चीज़ आपको हो चुकी है आप उसको ओवरकम में अपना दिमाग लगाओ, उसको ठीक करने में अपना एफर्ट्स डालिए। क्यों हुआ, मुझे ही क्यों हुआ, इन सब में दिमाग मत लगाना, क्योंकि ये किसी के पास भी उत्तर नहीं है। मैं 100 पेशेंट्स ओरल कैंसर के अगर देखता हूँ, 80 में tobacco chewing is the cause, पर 20 वो लोग भी हैं जिन्होंने कभी कुछ नहीं किया, जो बिल्कुल हेल्दी लाइफस्टाइल वाला है।
जी। ओके,
अब वो 20 को क्या हुआ तो उसकी किस्मत थी। It's it's very unscientific on my part जो मैं बोल रहा हूँ कि यार डेस्टिनी कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है।
इट कैन बी एनीथिंग कि आपके जीन्स में है, उसमें अब आपके जीन में वो है आप, हाँ।
एग्जैक्टली, आप नहीं ढूंढ सकते। आप यू स्पेंड, आप बोलो मेरे पूरी 100 करोड़ रुपए ले लो, आप नहीं ढूंढ सकते कि क्यों हुआ आपको। आप उस पर दिमाग मत लगाइए मुझे क्यों हुआ, आप गिल्ट में मत जाइए। The best thing you could do is आप अपना डॉक्टर डिसाइड कीजिए, आप अपना ट्रीटमेंट अच्छे से करिए, और जो फर्स्ट ट्रीटमेंट हो कैंसर के लिए that should be sure shot. एक पैशनेट सर्जन चाहिए जो उसको पता हो कि मैं क्या कर रहा हूँ। वो सारी चीज़ें अगर सब सही हैं, आपका ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल सही है और आपने टाइमली प्रेजेंट कर गए तो, तो मेजॉरिटी ऑफ द चांसेस है कि जीवन में कभी वो कैंसर वापस आपको परेशान नहीं करेगा।
Thank you so much sir for joining us and I am really sorry कि मैंने आपको परेशान किया यहाँ पे लाके, <laughs> sorry for that.
Sure, my pleasure, my pleasure,
So thank you so much sir for joining us. और अभी टाइम हो गया है आप सभी से विदा लेने का, बट जाने से पहले यही कहूँगा कि, अ, Sanjeevani एक ऐसा शो है जो हम बार-बार उसको लाते रहेंगे, बिकॉज हमारा एक ही मोटिव है, हमारा एक ही एम है कि जितनी ज़्यादा सही इन्फॉर्मेशन हो सके, मिसकंसेप्शन लोगों के दूर कर सके और, अ, एक्सपर्ट्स के थ्रू जो भी चीज़ें हैं वो फैक्ट्स आपको बता सके। तो ऐसे ही हमारे साथ जुड़ते रहिए और कहीं मत जाइए, देखते रहिए Digiana News।
thank you.